तो कल हम यहाँ तक पहुँच गए थे कि 1935 के एक्ट के प्रोविजंस क्या क्या हैं, वो हमने डिस्कस कर लिए थे। फिर उसके अंदर सेंट्रल लेवल पर क्या क्या सिस्टम सेटअप किया गया था, यानी केंद्र में क्या क्या व्यवस्थाएँ शुरू की गई थी, ये हमने पढ़ लिया था। तो फटाफट दो मिनट में मुझे ये बता दो कि उसके इंपॉर्टेंट प्रोविजंस क्या क्या थे। सबसे पहले तो क्या, ऑल इंडिया फेडरेशन जो कभी भी एग्जिस्टेंस में आ नहीं पाया, पहली चीज। सेकंड, डायरकी इन सेंट्रल, बहुत बढ़िया। थर्ड, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, ठीक है, बहुत बढ़िया। और फेडरल कोर्ट, बहुत बढ़िया। आरबीआई और अच्छा सब्जेक्ट का डिवीजन था थ्री लिस्ट में, ये सारी बात थी, ठीक। और आपको इंपॉर्टेंट मैंने ये बताया था कल जब हम डिस्कस कर रहे थे कि गवर्नर जनरल या वॉइसरॉय को बहुत ज्यादा पावर इसके अंदर दी गई थी। अब वो कौन कौन सी थी, कल मैंने बताया कि एक तो उसके पास वीटो पावर थी, ठीक है, दूसरे उसके पास ज्वाइंट सेशन बुला सकता था, ठीक है ना, ऐसी कुछ। तो वो एक दो मिनट में पावर फटाफट देख लो इसकी, फिर हम आ जाएँगे किस पर, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी पे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन इसका था वो क्या था, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। तो वो क्या है, क्यों है, उसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, और फिर फेडरल जो कोर्ट है उसके बारे में बात करेंगे, और कुछ अदर प्रोविजन जो 1935 के एक्ट में थे, ठीक। तो गवर्नर जनरल को क्या किया गया था, पावर दी गई थी काफी। सबसे पहली पावर क्या थी, वो क्या कर सकता था, दोनों हाउसेस को, आपके पास दो हाउसेस थे, कौन कौन से थे, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली यानी केंद्रीय विधानसभा, और दूसरा काउंसिल ऑफ स्टेट यानी राज्य परिषद। इन दोनों के जो आपके पास क्या होते थे आ, सेशन, उनको कौन कॉल करता था, गवर्नर, पहला। दूसरा दूसरा क्या, सत्रावसान, प्रोवोग या पोस्टपोन कर सकता था गवर्नर जनरल। तीसरा क्या था, डिसॉल्व। डिसॉल्व किसको करेगा, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, क्योंकि राज्य परिषद को तो क्या किया गया था, एज अ परमानेंट हाउस, यानी कि आ, क्या बोलते हैं परमानेंट को, स्थायी सदन के रूप में स्थापित किया गया था। चलो एक चीज हो गई। दूसरी चीज इसके अंदर क्या थी, इसको क्या दिया गया था, वीटो पावर, ये भी मैंने बता दिया। क्योंकि एक चीज समझना, एट प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन में वीटो पावर का उल्लेख कहीं नहीं है, आपके पास कहीं भी कोई प्रोविजन वीटो पावर के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, ठीक है। बट अगर हम देखें बिहेवियर में, तो प्रेसिडेंट के पास कितनी वीटो पावर है, तीन। कौन कौन सी वीटो पावर है आज, एक्सक्लूसिव वीटो, एब्सोल्यूट वीटो, दूसरा सस्पेंशन वीटो, तीसरा पॉकेट वीटो। और अगर हम बात करें गवर्नर की, क्योंकि गवर्नर पर भी वीटो है, तो फिर आपको एक चीज देखने में मिलेगी कि गवर्नर की वीटो पावर प्रेसिडेंट से ज्यादा है। एक चीज याद रखना, ये मेंस में जब हम बात करते हैं ना, तो दोनों में कंपैरिजन करते हैं दोनों की वीटो पावर का। तो ये तीनों वीटो पावर प्रेसिडेंट के पास भी है एट प्रेजेंट, और ये तीनों वीटो पावर गवर्नर के पास। बस गवर्नर के पास एक स्पेशल वीटो ये है कि वो रिजर्व कर सकता है किसी सब्जेक्ट को प्रेसिडेंट के लिए। तो ये फोर्थ वीटो पावर आप उसकी कह सकते हो। तो अगर हम बात करें कि दोनों के वीटो में कंपैरिजन में, तो किसके पास ज्यादा है, तो गवर्नर के पास ज्यादा है। क्लियर है एट प्रेजेंट। ये वीटो यहीं से शुरू हो रहा है, तो उसको क्या किया गया था, वीटो पावर दी गई थी कि कोई भी जो बिल आएगा उस पर वो वीटो कर सकता है, तो ये उसकी स्पेशल पावर हो गई। इसके अलावा क्या कर सकता है, वो ज्वाइंट सेशन को कॉल कर सकता है। जैसे आज हमारे पास ज्वाइंट सेशन है, कहां पर है, वन जीरो में। आर्टिकल 108 में ये लिखा हुआ है कि अगर प्रेसिडेंट को ऐसा लगता है कि किसी भी सब्जेक्ट पर कुछ डिबेट है बोथ हाउसेस में, दोनों सदनों में, तो वो क्या कर सकता है, ज्वाइंट सेशन को बुला सकता है, बट कुछ स्पेशल बिल्स पे नहीं बुला सकता, है ना। नॉर्मल बिल पे बुला सकता है, बट जैसे मनी बिल टाइप का हुआ तो उस पर कोई ज्वाइंट सेशन का प्रोविजन नहीं। तो ये ज्वाइंट सेशन भी कहाँ से शुरू हो रहा है, 1935 के एक्ट से, क्योंकि आपको पता है, मैंने पहले भी बता लिया था कि अप्रोक्सीमेट 250 आर्टिकल्स सीधे सीधे कहाँ से लिए हमने, 1935 से कहाँ डाल दिए अपने कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसीलिए इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन हम कहते हैं। तो ये सारे पावर्स वहीं से ले रहे हैं। इसके अलावा और कुछ था क्या इसके पास? इसके पास क्या था, जो फाइनेंशियल बिल थे, फाइनेंशियल, उन पर जो आपको लाया जाएगा, यानी कि फाइनेंशियल बिल विदाउट पेरियर क्या परमिशन के गवर्नर जनरल की नहीं लाए जा सकते। और ये मैंने आपको बताया था कि फाइनेंशियल बिल केवल कहां पर आएंगे, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, और उस पर सारी पावर भी किसके पास है, सीएलए के पास है। आज भी हम बात करते हैं, आज भी लोकसभा के पास सारी पावर है, राज्यसभा के पास कुछ भी नहीं है, है क्या? अगर मनी बिल या फाइनेंशियल बिल के बारे में बात करें तो राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं, 14 डेज के अंदर उसको करना होता है, अदरवाइज वो अपने आप पास हो जाता है। तो ये भी प्रोविजन हमने कहां से लिया, यहीं से लिया। ये इफेक्ट देख रहे हैं हम, ये सारे प्रोविजन आपको कहां मिलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मिलते हैं, ठीक है। और बात करें और क्या था, कोई भी विधेयक, एनी बिल क्या हो सकता है, बिना गवर्नर की अनुमति के कानून नहीं बन सकता। तो ये तो आज भी है, क्योंकि आज गवर्नर जनरल जो है उसके पोस्ट पर कौन है, प्रेसिडेंट है। तो प्रेसिडेंट की परमिशन के बिना कोई बन सकता है एक्ट? नहीं बन सकता। आपको पता है कि बोथ हाउसेस उसको पास होना पड़ेगा और फिर प्रेसिडेंट का क्या चाहिए, उस पर साइन चाहिए, तब जाके वो क्या बनेगा, एक्ट बनेगा। और बिल और एक्ट में डिफरेंस मालूम है ना, क्या होता है डिफरेंस?
जब साइन हो जाते हैं तो एक्ट बन जाता है।
साइन हो जाता है तो
नहीं, डिफरेंस क्या है,
अच्छा।
प्रेसिडेंट
लोकसभा में एक्ट जब बनता है।
मैंने ये पूछा डिफरेंस क्या है।
डिफरेंस यही है कि जब
आप प्रोसेस बता रहे हो, पहले बिल था, साइन हुआ, एक्ट बन गया, ये तो प्रोसेस हो गया। मैंने ये पूछा कि what is the difference between bill and act.
तो बिल अप्लाई नहीं होगा जब तक एक्ट नहीं बनेगा।
हाँ ये थोड़ा ठीक है, लेकिन और भी जाओ, सिंपल सी बात है, बिल के पास कोई लीगल अथॉरिटी नहीं होती, बस। एक्ट के पास लीगल अथॉरिटी, यानी विधिक जो पावर होती है वो एक्ट के पास होती है, बिल के पास। बिल तो आया, रखा, प्रपोजल टाइप का है, वो चल रहा है, जैसे ही उस पर क्या हुआ, साइन हो गए किसके, प्रेसिडेंट के, और यहां पर अगर बात करें तो किसके, गवर्नर जनरल। वो बन गया क्या, कानून। और कानून बनते ही, एक्ट बनते ही उसके पास क्या आ गई, लीगल अथॉरिटी आ गई, लीगल पावर आ गई। या अब उसको अगर आप क्या करोगे, उसका गतिरोध करोगे या उसके अगेंस्ट में जाओगे तो आपके अगेंस्ट में कोई ना कोई कार्रवाई होगी। तो ये याद रखना, बिल और एक्ट में जो डिफरेंस होता है क्या होता है, बिल पे कोई लीगल पावर नहीं होती, एक्ट के पास लीगल पावर होती है। बस यही एक सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, डिफरेंस है इन दोनों में। क्लियर हो गया। फिर ये प्रोसेस है कि पहले बिल होगा, बिल पास होगा, फिर वो एक्ट बनेगा, साइन के बाद वो प्रोसेस है। ठीक, चलो तो ये वाली बात समझ में आ गई कि गवर्नर जनरल के साइन के बिना कोई भी बिल क्या नहीं हो सकता, एक्ट नहीं बन सकता। ये सीधा सीधा प्रोविजन ले लिया हमने। ठीक है, चलो अब आ जाते हैं और एक और देखो, किसी ऐसे विधेयक पर जिसको गवर्नर की अनुमति प्राप्त थी, ये एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। गवर्नर ने दे दिया, गवर्नर ने क्या कर दिया, उस पर साइन कर दिया, एक्ट बन गया। लेकिन अगर ब्रिटिश क्राउन को ऐसा लगता है कि वो ठीक नहीं है तो वो क्या कर सकता है, उसको अस्वीकृत, यानी कि उस बिल को या उस एक्ट को खत्म किया जा सकता है। तो ये स्पेशल पावर किसको दी गई थी, ब्रिटिश क्राउन को। जो भी वहां पर बैठा हुआ है सिंहासन पे, ताज जिसको धारण किए हुए, वो उसके पास एक स्पेशल पावर थी। तो याद रखना कि भले ही वो क्या बन गया, एक्ट बन गया, भले ही वो पास हो गया बोथ हाउसेस से, एक्ट बन गया, गवर्नर जनरल का साइन हो गया, लेकिन जो सम्राट है ब्रिटेन का वो उसको क्या कर सकता है, एंड कर सकता है। तो एक स्पेशल पावर उनको दी गई थी। ठीक है, चलो अब आ जाते हैं हम यहाँ पे जो हमारा आज का टॉपिक है स्पेशली क्या है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। चलो तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी यानी प्रांतीय स्वायत्तता क्या है। तो सबसे पहले तो हमें पता है 1919 के एक्ट में, 1919 के अधिनियम में क्या किया गया था, एक डायरकी शुरू की गई थी, कहां पर, प्रोविंस में। और डायरकी के अंतर्गत क्या किया गया था, सब्जेक्ट को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। कौन कौन से पार्ट्स थे, एक रिजर्व सब लिस्ट बनाई गई थी और दूसरी ट्रांसफर्ड। ठीक है, और दोनों को एग्जीक्यूट करने के लिए अलग अलग लोग थे कि रिजर्व को कौन चलाएगा और आपके ट्रांसफर्ड को कौन चलाएगा। क्लियर बात। अब ये जो सिस्टम था ये हुआ फेल। क्यों फेल हुआ कि इंडियन जो मिनिस्टर्स थे जिनको ये पावर दी गई थी कि वो ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट को क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, जो हस्तांतरित विषय है उनका संचालन करेंगे, वो उनको केवल नाम के लिए था, कुछ भी उनको स्पेशली दिया नहीं गया था। रेड्डी साहब का मैंने कोटेशन आपको बताया था, जो उस समय मद्रास में कौन थे, मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा कि मैं इरिगेशन मिनिस्टर था और मेरे पास इरिगेशन डिपार्टमेंट ही नहीं था। बेसिकली क्या था कि इंडियन मिनिस्टर्स को जो डिपार्टमेंट दिए गए थे, जो मिनिस्ट्रीज दी गई थी, उनकी जो सिविल सर्वेंट थे उसके अंदर वो उनकी बात ही नहीं सुनते थे। भाई सिविल सर्वेंट ही आपको पता है पूरा एग्जीक्यूट करते हैं बेसिकली, जो भी सेक्रेटरी वगैरह होते हैं वही तो चलाते हैं, तो वो सिविल सर्वेंट इनकी बात नहीं सुन रहे थे। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग थे वो इनके ऊपर थे, आप ऐसा कह सकते हो, जो मिनिस्टर्स थे। तो इसीलिए प्रोविंशियल जो आ, क्या नाम था, डायरकी, वो हो गया फेल। ठीक है, अब प्रोविंशियल डायरकी फेल हो गया, इसका मतलब क्या कि अब कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, जो हम डिमांड कर रहे हैं पहले से। 1905 से कांग्रेस लगातार कंटिन्यूएशन में डिमांड कर रहा था, होम रूल लीग के अंदर भी डिमांड था क्या, पूर्ण स्वराज। और पूर्ण स्वराज के अंदर हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं हमारे पास पूरे अधिकार हों, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट।
बेसिकली याद रखना। 1919 में मैंने आपको बताया था कि सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन क्या था 1919 के एक्ट का, कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट यानी उत्तरदायी सरकार की स्थापना की जानी चाहिए। और इसके लिए मॉन्टेग्यू ने अपना पूरा एक भाषण भी दिया था, उसका एक कोटेशन हमने पढ़ा था। क्या कहा था मॉन्टेग्यू ने कि हम दे रहे हैं, करना रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है, बट पूरा नहीं दे सकते क्योंकि अभी इंडियंस इसके लिए रेडी नहीं। क्लियर? तो ये वाली बात अब कहां लागू होगी? 1935। तो 1935 में क्या किया गया, सबसे इंपॉर्टेंट पहले समझना इसके फीचर्स क्या हैं। तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात करें तो सबसे पहले जो द्वैध शासन था, डायरकी था ना, उसको क्या किया गया, एंड किया गया। कहां पर एंड किया गया? प्रोविंस में। अब प्रोविंस में आपके पास कोई डायरकी नहीं होगा, डायरकी नहीं होगा तो क्या होगा भाई? तो अब आएगी यहां पर फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, पूर्ण उत्तरदायी सरकार, यानी क्या आ गई, फुली रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ गई। ठीक है, अब फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का मतलब क्या है, अगर हम इसको समझें कि ये जो प्रोविजन आ रहा है कहां पर, प्रोविंस, सेंट्रल में नहीं है, सेंट्रल में तो डायरेक्ट आ चुका है, हम बात कर चुके हैं, ठीक है ना। हम बात कर रहे हैं प्रोविंस की, स्टेट की। तो स्टेट के अंदर आ रही है फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, और फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का मतलब ये है कि यहां पर जो भी काम किए जाएंगे, जो भी, अब जो भी काम कौन से करेंगे समझना, मैंने आपको कल बताया था कि थ्री लिस्ट थी, याद है कौन कौन सी? एक तो अपने पास सेंट्रल लिस्ट थी यानी कि केंद्र सूची, उसके अंदर कितने सब्जेक्ट थे? 59, ये मैंने आपको बताया था कल। दूसरी थी कौन सी? प्रोविंस लिस्ट, उसके अंदर कितने थे? 54। और तीसरी थी कंकरेंट लिस्ट, उसके अंदर 36। ये नंबर याद रहना चाहिए। तो अब स्टेट में ये दोनों जो लिस्ट हैं, इन दोनों लिस्ट में जो सब्जेक्ट हैं बेसिकली कौन कौन से, प्रोविंस लिस्ट में और दूसरी कौन सी, कंकरेंट लिस्ट। तो इन पर जो भी काम होना होगा वो कौन करेगा? अब वो कौन करेंगे? आपके स्टेट के जो आपके पास मिनिस्टर्स हैं। और उसके लिए क्या किया जाएगा अभी डिस्कस कर रहे हैं। तो समझो, फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का मतलब ये है कि स्टेट के अंदर जो लोग इलेक्ट होके आ रहे हैं, अच्छे से समझना, इलेक्ट होके आ रहे हैं वो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इनके फंक्शंस को करने के लिए, इन सब्जेक्ट पर पूरा वर्क करने के लिए, पहली। और दूसरी, वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? विधानसभा के लिए। जैसे सेंट्रल में किसके लिए? सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए थे रिस्पॉन्सिबल, ऐसे ये किसके लिए होंगे? विधानसभा के लिए। और थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, इनमें इंटरफेयर नहीं किया जाएगा बाय गवर्नर जनरल और बाय इंडियन सेक्रेटरी। सीधी सी बात, गवर्नर जनरल और इंडियन सेक्रेटरी का जो पावर था स्टेट पर, प्रोविंस पर, वो क्या हो गया? टोटली फिनिश। यानी अब कुछ भी हस्तक्षेप वो कर नहीं सकते, क्योंकि अभी तक सारी चीजें कहां से चल रही थी? सेंट्रल से। गवर्नर जनरल पूरा डिसीजन लेता था, ठीक है, और इंडिया सेक्रेटरी भी ले रहा था, लेकिन अब वो इसमें कुछ नहीं करेंगे। यानी सीधी सी बात है, प्रोविंस में उनका जो पावर थी वो क्या कर दी गई? एंड कर दी। आ रहा है बात समझ में? तो अब उसको एंड करेंगे तो कुछ ना कुछ तो लाएंगे, ठीक है। तो पहली चीज क्या हो रही है, इन सब्जेक्ट पर सारा काम कौन करेंगे आपके पास? स्टेट के जो मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर्स जो इलेक्ट होके आ रहे हैं, ध्यान रखना अच्छे से, इलेक्ट होके जो मिनिस्टर्स आ रहे हैं वो करेंगे। सेंट्रल का पूरा कंट्रोल खत्म, मतलब कंट्रोल मैक्सिमम खत्म, थोड़ी बहुत मात्रा में रहेगा, वो भी कब? इमरजेंसी कंडीशन में, जैसे आज भी हमारे पास होता है। आज भी क्या होता है, सेंट्रल में आपके पास गवर्नमेंट एक अलग वर्क कर रही है, स्टेट में अलग वर्क कर रही है। नॉर्मली क्या करते हैं, दोनों अपने अपने वर्क करते हैं, लेकिन जब भी कोई इमरजेंसी होती है तो क्या होता है, लॉ लगा दिया जाता है, प्रेसिडेंशियल लॉ लगा दिया जाता है, या नेशनल इमरजेंसी कुछ ना कुछ आ जाता है ना, तो ऐसे ही यहाँ पर रहेगा। यानी कि नॉर्मली सेंटर कोई भी इंटरफेयर नहीं करे, ये रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है। यानी स्टेट क्या हो गई, आप समझो पूरी तरीके से फ्री हो गए, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और क्या किया गया, ये तो चीजें होंगी, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ गई। इसके अलावा स्टेट के अंदर क्या बनाए गए भैया, हाई कोर्ट बनाए गए, याद रखना। फेडरल कोर्ट तो बन ही रहा है, उसके अलावा स्टेट के खुद के पर्सनल क्या, हाई कोर्ट भी किससे एस्टेब्लिश हो रहे हैं, 1935 के एक्ट से। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमने पढ़ा 1926 में क्या हुआ था भाई, पब्लिक सर्विस कमीशन बना, और उस समय कौन सी पब्लिक सर्विस थी, केवल फेडरल, लेकिन इसके द्वारा स्टेट सर्विस को भी लाया गया, प्रोविंशियल सर्विसेज आपके आ गए, हाँ ज्वाइंट भी आ जाएंगे, ठीक है। तो प्रोविंशियल सर्विसेज का गठन किससे हो रहा है, फॉर्मेशन किससे हो रहा है, 1935 के एक्ट। तो मतलब आप समझ रहे हैं प्रोविंस के अंदर क्या क्या चल रहा है। प्रोविंस के अंदर पहले तो चल रहा है डायरकी एंड, क्लियर हो गया। दूसरा क्या, फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, जो कौन चलाएंगे, मिनिस्टर। अच्छा, यहाँ पर एक सीएम की व्यवस्था भी की गई है, उस समय सीएम नहीं कहते, ये जो फुली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट चलेगी वो मिनिस्टर चलाएंगे, ये मैंने बताया। मिनिस्टर किसके अंडर चलाएंगे, तो मिनिस्टर्स के ऊपर एक होगा उनका चीफ, चीफ मिनिस्टर, सीएम की व्यवस्था यहां पर कर दी गई। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, गवर्नर जनरल और इंडियन सेक्रेटरी को हटाकर यहां पर लाया गया एक गवर्नर। कौन लाया गया? गवर्नर। ध्यान रखना, समझ में आ रहा है बात को। और वो गवर्नर जो है वो गवर्नर जनरल से कनेक्ट नहीं है, ना वो इंडियन सेक्रेटरी से कनेक्ट है, वो सीधा कनेक्ट है ब्रिटिश क्राउन से। यानी वो जो भी करेगा, जितनी भी चीजें आएंगी वो सब कहां के थ्रू होंगी, ब्रिटिश क्राउन, ठीक है। और वो इनके साथ मिलकर, जो आपके कौन है, मिनिस्टर्स हैं, इनके साथ मिलकर क्या करेगा, यहां पर जो फंक्शंस हैं उनको एग्जीक्यूट करेगा, यहां पर जो भी सब्जेक्ट है उनको एग्जीक्यूट करेगा। आ रहा है बात समझ में? तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का मतलब समझ में आ रहा है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का मतलब समझ में आ रहा है। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मतलब ये है कि अब सेंटर और स्टेट दोनों को क्या किया गया है, अलग कर दिया गया है। सेंटर अलग वर्क कर रहा है और स्टेट अलग। इतनी बात समझ में आ गई। चलो अब आगे थोड़ा सा और बढ़ लेते हैं। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी में हम बात करेंगे। अब चूंकि हमने पता पढ़ा था, कल भी पढ़ा था कि इंडिया में क्या लाया गया, फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम के तहत ही आपको ये मिल रहा है। और फेडरल सिस्टम के साथ क्या क्या लाया गया, पार्लियामेंट्री सिस्टम, हाँ या नहीं। और पार्लियामेंट्री सिस्टम का फीचर क्या होता है भाई, बाई कैमरल।
They are not inseparable.
हाँ, अब यहां पर थोड़ी सी गड़बड़ रही, समझना क्या हो रहा है यहाँ, थोड़े से अच्छे समझना। चलो पहले इसको थोड़ा समझ लो। क्या ये कौन है आपके पास दिख रहा है? ये है गवर्नर। कौन है ये, जो मैंने बताया ना आपको, गवर्नर है। यानी प्रत्येक स्टेट में क्या हो रहा है, एक गवर्नर हो रहा है अपॉइंट, और इसका अपॉइंटमेंट कौन करेगा भाई? इसको अपॉइंटमेंट करेगा ब्रिटिश क्राउन। ध्यान रखना, ब्रिटिश क्राउन द्वारा इसका क्या हो रहा है, अपॉइंटमेंट हो रहा है। यानी ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा, ये किसके प्रति, मतलब वो, अ, क्या कहते हैं उसको, आ, जवाब दे, अकाउंटेबल रहेगा किसके प्रति? ब्रिटिश क्राउन। उसको गवर्नर जनरल से कोई मतलब नहीं है, उसको इंडियन सेक्रेटरी से कोई मतलब नहीं। अच्छा, इसको बहुत ज्यादा पावर दी गई है, ध्यान रखना। बहुत ज्यादा पावर कैसे दी गई है कि ये क्या करेगा, इंडिया में जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन चल रहा है उसको देखेगा, ठीक है। क्योंकि आपके पास जब वोटिंग राइट की बात करी जाएगी ना, अभी तक मैंने आपको बताया था 1919 में बहुत कम लोगों को लिमिटेड वोटिंग राइट था, और वो केवल कितना था पता है आपको, स्टेट के अंदर 2.8% था, ध्यान रखना। यानी कितने लोग वोट डाल सकते थे, केवल केवल ओनली एंड ओनली 2.8%। अब इस वोटिंग राइट को क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे, तो बेस तो वही रहेगा, कम्युनल वाला ही बेस रहेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था 1935 के एक्ट के आने के पहले हमारे पास क्या हुए थे, round table conferences 30, 31, 32। After that क्या आया आपके पास, कौन ना पूना नहीं, कम्युनल अवार्ड 1932 में। ये बेस था ना, याद है। पहले क्या हुआ आपके पास, round table conference, round table conference के बेस पर क्या हुआ आपके पास, कम्युनल अवार्ड, ठीक है। और कम्युनल अवार्ड के बाद इसका विरोध किया और फिर आया आपके पास पूना पैक्ट। ये तीन चीजें थी, ठीक है। अच्छा, यहीं पर कल क्वेश्चन पूछा था ना कि कौन था प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर थे यही मैकडोनल्ड, रैमजे मैकडोनल्ड, ठीक है ना। उन्हीं ने, इन्हीं, उसी के नाम पे आता है ये कम्युनल अवार्ड। कम्युनल अवार्ड को हम क्या बोलते हैं, मैकडोनल्ड अवार्ड के नाम से भी जानते हैं। वो 37 तक चलते हैं लगभग लगभग, उसके बाद फिर दूसरे आ जाते हैं। तो इस समय पीएम कौन है, मैकडोनल्ड, ठीक है। तो ये किसके लिए लाया गया था, कम्युनल अवार्ड के लिए। और कम्युनल अवार्ड में कर क्या रहे थे भैया, कम्युनल अवार्ड में बेसिक फीचर क्या था,
सेपरेट इलेक्शन ले रहे थे, सांप्रदायिक निर्वाचन था अलग।
अरे किसके लिए, हाँ यहां आओ ना भाई, 909 में मुस्लिम अलग किए, 1919 में सिख, एंग्लो इंडियंस, यूरोपियंस अलग किए, और 1932 में उन्होंने हिंदुओं से जो डिप्रेस्ड क्लास था, एससी और एसटी बेसिकली, उसको अलग करने की व्यवस्था कर दी।
ऐसे
यानी फूट डालो शासन करो की पूरी व्यवस्था इन्होंने लागू की। और इसी का प्रोटेस्ट किया था महात्मा गांधी ने, जब वो कहां पे थे, जेल में बंद थे। और फिर बाद में, और सपोर्ट किसने किया था इसका, अंबेडकर साहब ने। और दोनों के बीच में क्या हुआ, पूना पैक्ट। और फिर क्या किया गया पूना पैक्ट से, जो सीट रिजर्व थी डिप्रेस क्लास के लिए, उनको इंक्रीज करके 147 कर दिया। ध्यान रखना, पहले सीट कम थी तो उन्होंने कहा भाई ये नहीं हो सकता, कम्युनल अवार्ड नहीं आ सकता। आप चाहो तो सीट्स को बढ़ा लो, रिजर्वेशन को बढ़ा सकते हो, आपके लिए हम सीट रिजर्व कर देंगे, क्योंकि कम्युनल अवार्ड अगर इंप्लीमेंट हो गया तो फिर तो भारत बढ़ जाएगा और हम कभी भी स्वतंत्र हो नहीं पाए, क्योंकि हम आपस में लड़ते रहेंगे, भैया स्वतंत्र कैसे हो सकते हैं। चलो, तो यहाँ बात ये हो रही है कि गवर्नर गवर्नर को, गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर जनरल को ये पावर दी गई थी कि ये जो सिस्टम है, सिस्टम मतलब सीट्स का, किसे देनी है किसे नहीं देनी है, वो कौन देखेगा? गवर्नर देखेगा। तो गवर्नर को क्या क्या पावर है? पहला तो ये देखना है उसको कि सॉरी प्रोविंस में क्या चल रहा है, प्रोविंस के सारे सब्जेक्ट को एग्जीक्यूट करेगा, किसके साथ मिलकर? मिनिस्टर के साथ। दूसरी चीज कम्युनल अवार्ड को देख रहा है। तीसरी चीज वो क्या देख रहा है, अगर हम बात करें किसके अंदर, इस प्रोविंस के अंदर जो माइनॉरिटीज हैं उनको देख रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज को दिया गया था लॉ एंड ऑर्डर। तो लॉ एंड ऑर्डर भी किसके हाथ में था? गवर्नर। आ रहा है बात समझ? यानी सीधी सीधी बात, आज जो गवर्नर काम करता है ना आपका, वही सेम पोजीशन किसकी थी? गवर्नर। बस वो रिस्पॉन्सिबल कहाँ है? ब्रिटिश क्राउन के। अपॉइंटमेंट भी कहाँ से हो रहा है? ब्रिटिश। तो आज भी अपॉइंटमेंट होता है, आपको पता होना चाहिए। अगर हम बात करें गवर्नर का क्या होता है, इलेक्शन होता है? नहीं। अपॉइंटमेंट कौन करता है? प्रेसिडेंट। बस इस समय पे क्या है, प्रेसिडेंट नहीं कर रहा, प्रेसिडेंट है ही नहीं, गवर्नर जनरल से हटा दिया गया, किसके पास ले जाया गया है? ब्रिटिश का। क्लियर हो गया? तो गवर्नर आ गया एक, गवर्नर ने पूरा सिस्टम यहाँ पर सेट कर लिया। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। दूसरी चीज, अब देखो ये एग्जीक्यूटिव पे थी, गवर्नर, गवर्नर मतलब कौन? एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव का हेड कौन बन गया? गवर्नर। और ये किसके साथ मिलकर काम कर रहा है? सीएम प्लस मिनिस्टर, यही है ना। सीएम और मिनिस्टर और गवर्नर मिलकर क्या कर रहे हैं? प्रोविंस को चला रहे हैं। जैसे आज चलाते हैं, हमारे पास सीएम भी होता है, गवर्नर भी होता है, मिनिस्टर भी होते हैं, और पूरा कार्यक्रम चलाते हैं। और किस कौन से सब्जेक्ट है हमारे पास, कितने कितने सब्जेक्ट हैं प्रोविंस लिस्ट में? 54, ठीक है, और 36 आपके कंकरेंट, इनको ये चला रहे हैं। चलो अब दूसरी चीज, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, ये मैंने जो आपको बात की, क्या था भैया, इंडिया में क्या अप्लाई हुआ था? पार्लियामेंट्री सिस्टम, है ना। पार्लियामेंट्री सिस्टम मींस एक आपके पास क्या है, एग्जीक्यूटिव है, और दूसरी क्या है, लेजिस्लेचर, और दोनों कैसे हैं, मिक्स हैं। यही फीचर होता है। पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है, पार्लियामेंट्री सिस्टम में इनमें इनको डिफ्रेंशिएट नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहां पर जो लोग इलेक्ट होके आ रहे हैं भाई एज ए मिनिस्टर कहां बैठे हुए, ऐसे ही आज भी होता है। तो उसमें एग्जीक्यूटिव आपकी हो गई पहली। अब दूसरी हम बात करते हैं किसकी, लेजिस्लेचर की। अब लेजिस्लेचर में थोड़ा सा लफड़ा था। क्या लफड़ा था लेजिस्लेचर में? लफड़ा ये था कि वैसे तो आपके पास पार्लियामेंट्री सिस्टम है, मतलब बोथ हाउसेस होने चाहिए, लेकिन यहां पर जितने भी प्रोविंस थे उनके अंदर बोथ हाउसेस का सिस्टम नहीं था। यहां पर यह डिपेंड था कि अलग अलग जो प्रांत है, जितने भी अलग अलग प्रोविंस हैं, उनका स्ट्रक्चर होगा अलग अलग। कितने प्रोविंस थे इस समय में मैंने बताया था आपको, इलेवन। इलेवन प्रोविंस में से आप मान के चलना, सिक्स प्रोविंस में तो आपके पास था बाई कैमरल। क्या था? बाई कैमरल, यानी द्विसदनीय विधायिका थी। अब यहां हो सकता है वो आपसे नाम पूछ ले कि कौन, पहले तो ये पूछेगा कि 1935 के अधिनियम यानी अकॉर्डिंग टू एक्ट 1935 कितने प्रोविंस में बाई कैमरल सिस्टम था, तो आंसर क्या रहेगा?
सिक्स में रहेगा, ठीक है। लेकिन वो हो सकता है इसके नाम पूछे तो आपको नेम बताने पड़ेंगे कि भाई किसमें नहीं था। तो इस समय कौन कौन से हमारे पास छह नाम बता दो, याद है किसी को? बंगाल, असम, बिहार, यूपी, बॉम्बे और मद्रास। क्लियर? ये टोटल आपके पास कितने छह प्रोविंस हैं जिनके अंदर क्या है, बाई कैमरल सिस्टम। बाई कैमरल मतलब द्विसदनीय विधायिका। और बाकी के जो बचे पांच उनमें क्या चल रहा है, सिंगल। आज भी हमारे पास है भाई, आज भी आप देखो मध्य प्रदेश में सिंगल है या डबल है? सिंगल है। केवल विधानसभा होती है, विधान परिषद नहीं होती। आज कितने में हमारे पास विधान परिषद? छह में। कौन कौन से? यूपी, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तेलंगाना में नहीं है, है ना? और बस ये कमबुज की जगह कमबुट हो गया है, ये शॉर्ट फॉर्म है। कर्नाटका, ठीक है, आंध्रा, ठीक है, महाराष्ट्र, बिहार, यूपी और तेलंगाना। ये टोटल छह स्टेट है जहां पर अभी क्या है, बाई कैमरल है। बाकी के जितने भी स्टेट है वहां पर क्या है, एक सिंगल हाउस है, बाई कैमरल कोई व्यवस्था नहीं। तो आज भी छह हैं, तब भी छह थे। क्लियर है? बस तब नेम अलग थे, आज नेम अलग। तब कौन से थे? बंगाल, असम, बिहार, यूपी, बॉम्बे और क्लियर हो गया। तो यहां पर क्या काम कर रहा है, बाई कैमरल सिस्टम काम कर रहा है। तो इतनी बात समझ में आ गई। अब बाई कैमरल सिस्टम करेगा क्या भाई, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को एग्जीक्यूट करेगा। बेसिकली प्रोविंस लिस्ट के सब्जेक्ट और बेसिकली कौन से आपके कंकरेंट लिस्ट के सब्जेक्ट। क्लियर हो गया। तो ये आपके पास व्यवस्थापिका का यानी कि जो लेजिस्लेचर था उसका स्ट्रक्चर हो गया। चलो आगे और बढ़ लेते हैं भैया, व्यवस्थापिका में और क्या थी? अच्छा, व्यवस्थापिका के अंदर और कुछ विशेषताएं थी क्या? और विशेषताएं क्या थी? ये क्या थे, मैंने आपको कल भी बताया कि इसमें जो मिनिस्टर्स निकल रहे हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए, इसी के प्रति, विधानसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल है। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज एक और इस एक्ट में दी जा रही है, वो चीज ये दी जा रही है कि इंडियन जो मिनिस्टर बन रहे हैं, मिनिस्टर भी यहीं से आ रहे हैं बेसिकली, इनको टैक्सेशन का पावर दिया गया भैया, याद रखना, अभी तक ऐसी कोई पावर नहीं थी। अब टैक्सेशन, जितने भी सब्जेक्ट आपके पास 54 थे उनमें जहां जहां टैक्स हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं वो ये पावर किसको दे दी गई, यहां पर दे दी। यानी टैक्स जो है उसके लिए लॉ बनाया जा सकता है तो वो व्यवस्थापिका बनाएगी, यानी लेजिस्लेचर बनाएगी। आज भी तो बनाते हैं हम, स्टेट के अंदर डिफरेंट टैक्स नहीं लगाए जाते तो स्टेट को पावर दी जाती है। कौन सी लिस्ट पर? स्टेट लिस्ट पर। और फेडरल लिस्ट पर कौन करती है? सेंट्रल गवर्नमेंट पर करती है। तो व्यवस्थापिका को ये वाली पावर भी दी गई। यानी काफी कुछ सीधी सीधी बात है, प्रोविंस को क्या कर दिया गया, फ्री कर दिया गया। कहां से? सेंटर से। यानी अब तो गवर्नर जनरल उसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता, इंडियन सेक्रेटरी को इंटरफेयर नहीं कर सकता, बस सीधा सीधा गवर्नर और आपके जो इलेक्टेड मिनिस्टर हैं वो प्रोविंस को चलाएंगे। अब लास्ट इंपॉर्टेंट चीज, अब यहां पर एक चीज व्यवस्था और रखी गई कि गवर्नर जन, गवर्नर को सॉरी ऐसा लगता है कि स्टेट का जो सिस्टम है वो अकॉर्डिंग टू 1935 एक्ट नहीं रन हो रहा, चल नहीं रहा, तो वो क्या करेगा, वो सारी पावर को अपने हैंड में ले ले। जैसे हम आज कहते हैं प्रेसिडेंशियल रूल। आज यही व्यवस्था है ना कि जब संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए, जो आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है क्या हो जाए, फेल हो जाए, तो फिर एट प्रेजेंट क्या करता है प्रेसिडेंट, वहां पर कौन सा राष्ट्रपति शासन लागू कर देता है। यहां पर प्रेसिडेंट को कोई पावर नहीं थी, यहां पर सीधी सीधी गवर्नर को पावर दी गई थी कि अगर उसे ऐसा लगता है कि प्रोविंस में जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है फेल हो गई है, संवैधानिक तंत्र जो है वो फेल हो गया है, तो वो सारी पावर अपने हाथ में ले ले। आ रहा है बात समझ में? उसको किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं। तो ये पावर गवर्नर को दी गई। तो एग्जीक्यूटिव समझ में आ गई, लेजिस्लेचर समझ में आ गया। अब थोड़े से अदर प्रोविजन देख लें अपन इसके कि भाई और क्या क्या अदर प्रोविजन इसके थे। ये तो आपके पास स्टेट का पूरा क्या हो गया, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी हो गई, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं और कौन कौन से हमारे पास इसके अंदर प्रोविजन थे। तो सबसे पहला प्रोविजन इसके अंदर क्या था भैया, आपको पता है ये जो संविधान था ये कैसा था, अनम्य था, रिजिड था, इनफ्लेक्सिबल था, यानी कि इसमें चेंज करना बहुत इजी नहीं था। आज हमारे पास जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कैसा है, वो मिक्स्ड है, आपको पता है फ्लेक्सिबल भी है और रिजिड भी है। तो कुछ आर्टिकल्स में हम नॉर्मली कर सकते हैं चेंज, अमेंड कर सकते हैं, और कुछ आर्टिकल्स को नहीं कर सकते। लेकिन ये जो था जिसको हम संविधान कह रहे हैं, 1935 एक्ट को ही हम क्या बोल रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहे हैं, ये कैसा है, ये रिजिड है। रिजिड है मतलब कैसा है, कठोर है। क्यों कठोर है? क्योंकि समझो इंडियन जितने भी हमने देखा, चाहे सेंट्रल लेवल पर लेजिस्लेचर हो चाहे स्टेट लेवल पर लेजिस्लेचर हो, वो इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं कर सकता। केवल और केवल क्या कर सकता है, प्रपोजल दे सकता है, याद रखना, यानी प्रस्ताव लाया जा सकता है लेकिन चेंज, अच्छे से समझ लेना, यहां पर इंडियंस को अमेंड करने की पावर नहीं दी जा रही। 1935 को अमेंड इंडियन नहीं कर सकते। अमेंड सीधा सीधा कौन करेगा, ब्रिटिश पार्लियामेंट। यानी इसको संशोधन करने की जो शक्ति है वो कहां पर है, ब्रिटेन की संसद में है। इंडियंस को कोई पावर, अच्छे से समझना, ये इसका एक स्पेशल प्रोविजन है कि इंडियंस को दे तो दिया गया है, एक्ट दिया गया, सब दिया गया, लेकिन पावर कि हम अगर चाहें कुछ चेंज कर ले कि भाई ये सब्जेक्ट ठीक नहीं, जैसे आज हम चेंज कर लेते हैं ना, उस समय पे नहीं कर सकते थे। उस समय पे कौन करेगी, ब्रिटिश पार्लियामेंट। हाँ, बस केवल हम प्रपोजल ला सकते हैं कि भाई ये चीज ठीक नहीं है, इसको हमें चेंज करना है। अब फिर उसके ऊपर ब्रिटिश पार्लियामेंट चाहे तो चेंज कर दे और चाहे तो डिनाई करे। क्लियर हो रहा है? यानी कि हमें यहाँ पर पावर नहीं दी गई। तो पहली चीज समझ में आ गई, स्पेशल प्रोविजन है, इसका अदर प्रोविजन है। और बात करें सेंट्रल बैंक, हमको पता है क्या बनाया गया, एक्ट आया 1934 में, है ना। 1934 के आरबीआई एक्ट के अंडर 1935 में आपके क्या हुआ, आरबीआई का स्टैब्लिशमेंट हुआ और 37 से बेसिकली उसने वर्क करना शुरू किया, ठीक है, बेसिकली। और आपको आरबीआई के बारे में तो सारी चीजें पता ही है, क्या है, सेंट्रल बैंक है। इसके अलावा और क्या क्या करता है भाई, बैंक ऑफ बैंक्स है, ठीक है, बैंकर्स बैंक है। क्रेडिट का भी क्या देख, देखता है वो कि इंडिया की क्रेडिट क्या है। इसके अलावा आपके पास आ, जो करेंसी है उसको भी देखता है पूरा कि कौन सी करेंसी को निकालना है, नहीं निकालना है, क्या बंद करना है, सारी चीजें। तो आज वो पूरा मार्केट को कंट्रोल करता है बेसिकली। तो आरबीआई, तो आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट भी किससे हो रहा है, मतलब देखो हो तो रहा है आरबीआई एक्ट से, लेकिन उसको जो अथॉरिटी मिल रही है, जो पूरी लीगलिटी पावर मिल रही है, वो 1935 से। तो ये वाली चीज। अगला इंपॉर्टेंट क्या था, अगला इंपॉर्टेंट है फेडरल कोर्ट, इसको थोड़ा देख लो, ठीक है, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रोविजन है। तो 1935 एक्ट में ये प्रोविजन किया गया कि क्या बनाया जाएगा, एक फेडरल कोर्ट बनाया जाएगा जो आपका ऑल इंडिया फेडरेशन ये स्टेब्लिश हो रहा था ना, इसके अंडर जो जो भी आपके क्या है, जो जो भी ब्रांचेज हैं इसकी, जो आपके पास प्रोविंस हैं, जो आपके पास क्या है चीफ कमिश्नरी एरियाज हैं, जो आपकी प्रिंसली स्टेट हैं, उनको देखेगा, उनसे रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे उनको सॉल्व कौन करेगा, फेडरल कोर्ट करेगा, ठीक है, ये वाली व्यवस्था की गई। अब इसके अंदर समझना, इसके अंदर रखे गए थे वन प्लस सिक्स, यानी टोटल कितने आपके पास जस्टिस थे, सात, एक मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस और छह अन्य न्यायाधीश, ठीक है, टोटल कितने हो गए, सेवन। आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन, ये पूछेगा कि 1935 में जो फेडरल कोर्ट बनना है उसमें टोटल जजेस कितने थे, सेवन, ठीक है। तो एक हो गया आपके पास चीफ और छह हो गए अदर। अब इसमें देखना, छह में से दो भारतीयों को नियुक्त किया जाएगा पहली बार, उनके नेम आपके पास आएंगे। एक का नाम है एम आर जैकब और दूसरे का नाम क्या है, एम एस सुल्तान। तो एम आर जैकब और एम एस सुल्तान, अरे कहां जा रहा है, अब समझो इसका चीफ जस्टिस कौन थे, इनका नाम भी याद रखना, सर मॉरिस गुयर, ठीक है। तो 1935 में जो फेडरल कोर्ट बना उसके चीफ जस्टिस फर्स्ट कौन है, सर मॉरिस गोयर हैं। इस समय में दो इंडियन इसके अंदर आपके जस्टिस हैं, कौन कौन से हैं, एम आर जैकब और एम एस सुल्तान। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो फेडरल कोर्ट बनना है इसके पास पावर्स कौन कौन सी हैं भाई, समझो। तो इसके पास वही पावर है जो आज हमारे फेडरल कोर्ट पे है। इसके पास प्राइमरी पावर है, प्राइमरी जुरिडिक्शन की पावर है, इसके पास अपीलेट जुरिडिक्शन की पावर है, इसके अलावा इसके पास एडवाइजरी जुरिडिक्शन की पावर। जैसे हमें पता है ना, आज आज हमारे पास जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी प्राइमरी जुरिडिक्शन होता है, यानी प्राथमिक क्षेत्राधिकार। प्राथमिक क्षेत्राधिकार में क्या क्या आता है भाई,
मतलब किसी दो स्टेट के बीच में, सेंटर या स्टेट के बीच में।
देखो डेफिनेशन दिया करो दो लाइन में, सब्जेक्ट मत बताया करो। पहले तो उस चीज को एकदम इजी कर दो, फिर बताओ उसके अंदर क्या है कि प्राइमरी जुरिडिक्शन का मतलब क्या होता है।
जिसमें वो खुद खुद ही करता है। The primary work, हाँ, मतलब
मतलब वो सिर्फ सुप्रीम वही करता
हम्म,
डायरेक्टली अपील कर सकते हैं।
है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट
अब आओ ना ये मुद्दे पे कि भाई ऐसे विषय, ऐसे सब्जेक्ट जिनको केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट हैंडल करेगा और कोई, वो कहलाता है उसका प्राइमरी ज्यूरिडिक्शन। अब उसके अंदर जाओ तो उसके अंदर सबसे पहले आपके पास क्या है, सेंट्रल स्टेट रिलेशंस, कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में अगर कोई कंफ्लिक्ट है, कोई विवाद है, तो कौन सुनेगा भाई? Supreme court. स्टेट स्टेट कंफ्लिक्ट, राज्यों के बीच में कोई विवाद है, जैसे एमपी और यूपी, तो कौन सुनेगा? Supreme court. एमपी के हाईकोर्ट में पावर नहीं है, यूपी के हाईकोर्ट में पावर नहीं है, दोनों। तीसरा, आपके एट प्रेजेंट बात कर रहा हूं, जो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में कुछ गड़बड़ होती है तो भी कौन सुनेगा? तो ऐसे ही जो प्राइमरी ज्यूरिडिक्शन था, यानी प्राथमिक क्षेत्राधिकार दिया गया, किसको दिया गया? आपके फेडरल कोर्ट। अब उस समय सब्जेक्ट अलग थे, उसके अंदर हम जा नहीं रहे, ठीक है। दूसरा क्या दिया गया? अपीलीय, यानी अपीलेट। अपीलीय, जैसे आज भी आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट के पास क्या अपीलेट ज्यूरिडिक्शन है, कि जो भी लोअर कोर्ट है अगर उनका कोई डिसीजन दिया जा रहा है और उसको वो क्या नहीं कर रहे, जो पार्टी ने एक्सेप्ट नहीं करते, तो वो कहां अपील कर सकते हैं? लास्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल है। लेकिन ये लास्ट नहीं था, याद रखना। यहां पर जो फेडरल काउंसिल, आ, आ, आपके पास कोर्ट है वो लास्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल नहीं है, अपीलेट तो है क्योंकि इसके अगेंस्ट में अपील कहां हो जाएगी? प्रीवी काउंसिल। और प्रीवी काउंसिल कहां है? लंदन। ये क्वेश्चन भी पीएससी पूछ चुका है, याद रखना। यूपी या बिहार पीएससी ने पूछा था कि 1935 के एक्ट से जो स्टेब्लिश हुआ था फेडरल कोर्ट, उसके अगेंस्ट में अपील कहां हो सकती थी? तो प्रीवी काउंसिल में हो सकती है, ठीक है। तो प्राथमिक भी हो गया, प्राइमरी ज्यूरिडिक्शन हो गया, अपीलेट भी हो गया, और इसके अलावा तीसरा क्या मैंने बताया था, एडवाइजरी। जैसे आज भी एडवाइजरी है ना, कहां पर एडवाइजरी हमारे पास? हाँ, सुप्रीम कोर्ट का एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन कहां पर है?
वन नहीं, वन फोर्टी थ्री।
143, अनुच्छेद 143 के तहत सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है? एडवाइस कर सकता है प्रेसिडेंट को। किस पर? कौन से सब्जेक्ट?
कोई भी
कोई भी मैटर पर कर सकता है।
सर अगर लॉ का
लॉ एंड फैक्ट, दो याद रखना, कानून और तथ्य, अगर इनसे संबंधित कोई भी मैटर है तो फिर प्रेसिडेंट क्या मांगेगा? एडवाइस मांगेगा, और supreme court according to article 143 उसको एडवाइस करेगा। लेकिन लॉ एंड फैक्ट का इशू नहीं है भाई, तो डिनाई कर देगा, जैसे कि दिल्ली, अ, जो पॉल्यूशन केस में कर दिया था। इसके अलावा जो बाबरी मस्जिद वाला केस हुआ था उसमें डिनाई कर दिया था, भाई हम नहीं दे रहे हैं क्योंकि हमारा थोड़ी है, हमारे जुडिक्शन में थोड़ी आ रहा है, यानी सीधी बात लॉ एंड फैक्ट के लिए। तो ऐसी चीज यहां पर भी करी गई थी कि गवर्नर जनरल चाहे तो इससे क्या कर सकता है, एडवाइस कर सकता है। तो तीनों है, प्राथमिक भी है, अपीली भी है और सलाहकारी यानी एडवाइजरी भी है।
बाइंडिंग है।
कैसा? हाँ, बाइंड है ना, अगर लॉ एंड फैक्ट का इशू है तो सुप्रीम कोर्ट बाइंड है, अगर लॉ एंड फैक्ट नहीं है तो बाइंड है। हाँ,
नहीं नहीं, वो भी जो
जो एडवाइस है वो
एडवाइस है वो बाइंडिंग नहीं है ना।
नहीं, वो बाइंड नहीं है,
नहीं बाइंड नहीं है सर,
बाइंडिंग नहीं है।
वो बाइंड नहीं, वो बाइंड नहीं।
बाइंड नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट तो बाइंड है एडवाइस देने के लिए, लेकिन प्रेसिडेंट बाइंड नहीं है एडवाइस को एक्सेप्ट करने, वो बाइंड नहीं। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं। ये क्लियर हो गया यहाँ तक, ये मैंने बता दिया कहां पर अपील हो सकती है, प्रीवी। अच्छा, प्रीवी काउंसिल थी क्या, क्या था प्रीवी काउंसिल? जो हम बात कर रहे हैं ना कि इसकी जो अपील हो सकती है वो कहां हो सकती है, प्रीवी काउंसिल में। ये कहां थी भाई, लंदन में, है ना। तो ये प्रीवी काउंसिल थी क्या बेसिकली जिसके अंदर अपील हो सकती है?
तो जो प्रोविंशियल किंग्स वगैरह जो थे
सम्राट और उसके मंत्रिपरिषद।
वो चैम्बर ऑफ किंग
हाँ,
चैम्बर ऑफ किंग,
मतलब उधर का इंग्लैंड।
सम्राट और उसके मंत्रिपरिषद।
हाँ ऐसा कह सकते हो आप। बेसिकली प्रीवी काउंसिल एक ऐसी कमेटी कहो आप जो क्या कर रही है, जो इंग्लैंड में गवर्नमेंट को रन कर रही है, यानी जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड सब्जेक्ट थे, जो प्रशासन से संबंधित विषय थे, उनको चलाने के लिए बनाई गई थी प्रीवी काउंसिल। किसके साथ चलाने के लिए? आपके जो सम्राट होता था, जो किंग होता था उसके लिए, तो उसकी परिषद कह सकते हो आप इसे। और इसी में होता था कि आपके पास अपील, वो उसमें देखो जजेस बैठ रहते थे ऐसा वो लटका के यार, वो इस टाइप से, अरे वो टोपी वोपी टाइप की वो लटके रहते थे उसमें, भाई वो प्रीवी काउंसिल वही थी। आ गया बात समझ में? तो ये क्लियर हो गया, तो फेडरल कोर्ट समझ में आ गया। अब फेडरल के साथ साथ क्या हो रहा है, स्टेट के अंदर हाई कोर्ट, हाई कोर्ट भी स्टेब्लिश किए जा रहे हैं। क्लियर? चलो और आगे बढ़ लेते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज तीसरा प्रोविजन, अगला प्रोविजन वन बाई वन देख रहे हैं। जो आपको पता है इंडियन काउंसिल का स्टेब्लिशमेंट हुआ था 1858 में किया गया था, और इसका हेड कौन था? इंडिया सेक्रेटरी, भारत सचिव। इसको कर दिया गया एंड। आपसे पूछा जाएगा कि भारत में जो भारत परिषद थी उसको किस अधिनियम से, बाय विच एक्ट क्या किया गया, एंड किया गया। तो आंसर क्या है हमारे पास 1935। तो जब इसको एंड किया गया तो फिर कौन कौन एंड हुआ? तो भारत सचिव भी एंड हो जाना चाहिए, है ना? नहीं होना चाहिए? नहीं हुआ, ध्यान रखना। यहां केवल काउंसिल को एंड किया जा रहा है, इंडिया सेक्रेटरी एंड नहीं हो रहा। उसकी जो परिषद है उसके अंदर जो मेंबर्स थे वो खत्म कर दी गई। तो फिर क्या किया गया? तो ये किया गया कि उसको एडवाइस देने के लिए व्यवस्था की गई कि सिक्स टू थ्री, यानी मैक्सिमम कितने, सिक्स मेंबर, और मिनिमम कितने, थ्री मेंबर्स को क्या किया जाएगा, अपॉइंट किया जाएगा, जो क्या करेंगे, जो इंडियन सेक्रेटरी को एडवाइस करेंगे। यानी काउंसिल एंड हो गई बट इंडिया सेक्रेटरी एंड नहीं हुआ। अच्छे से समझ लेना कि 1858 में जो हमने इंडिया काउंसिल को सेटअप किया था वो एंड कर दी जा रही है किससे, 1935 के एक्ट से। तो काउंसिल एंड करने के बाद कुछ मेंबर्स अपॉइंट हो रहे हैं जो एडवाइस करेंगे किसको, भारत सचिव, इंडियन सेक्रेटरी। कितने होंगे, मैक्सिमम सिक्स और मिनिमम थ्री। ये पूछ सकता है आपसे कि कितना जो नंबर है, तो मैक्सिमम कितने है, सिक्स है, मिनिमम कितने है, थ्री। तो ये अलग प्रोविजन था, एक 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 प्रोविजन निकल लें धीरे धीरे। तो इंडियन काउंसिल से समझ में आ गया, एंड कर दी गई, लेकिन इंडिया सेक्रेटरी एंड नहीं। चल और देख लेते हैं और कुछ है क्या।
ये दिखाई दे रहा है। आपको पता है मैंने बताया था कि बर्मा को क्या बनाया गया, एक प्रोविंस बनाया गया। 1935 एक्ट से बर्मा को क्या कर दिया गया, सेपरेट, और उसके लिए अलग से भी अपन ने क्या किया था, इस एक्ट को अलग किया था। 1935 एक्ट के दो पार्ट्स थे, एक इंडिया के लिए एक बर्मा के लिए। तो बर्मा को क्या कर दिया गया, अलग कर दिया गया। तो ये क्वेश्चन आ चुका है भाई, पीएससी ने पूछा हुआ है कि भारत को, बर्मा को, म्यांमार को भारत से सेपरेट कब किया गया, तो 1935 के एक्ट से। अच्छा, दो प्रोविंस और नए बनाए जाएंगे इसी एक्ट से, कौन कौन से, उड़ीसा एंड सिंध। अच्छे से याद रखना। तो पहले तो क्या हुआ, बर्मा अलग हो रहा है भारत से, इतना क्लियर हो गया। अगला दो आपके प्रोविंस बनाए जा रहे हैं, कौन कौन से, एक तो आपके पास ये है, अरे कहां चला गया ये, चलो उड़ीसा किससे अलग हो रहा है पूछ लेगा, बिहार से, ठीक है, बिहार से अलग करके किसको बनाया जा रहा है, उड़ीसा को। दूसरा कौन सा बनाया गया, सिंध, किससे अलग किया गया, बॉम्बे से, ध्यान रखना। तो टू नए प्रोविंस क्या हो रहे हैं आपके पास, स्टेब्लिश हो रहे हैं, ठीक है। बर्मा अलग कर दिया गया पहली चीज, दो नए प्रोविंस बनाए गए उड़ीसा और सिंध, ये भी किससे हो रहा है, 1935 के एक्ट से। बहुत सारी चीजें बदल रही हैं, तो ये एक प्रोविजन था। और देखें इसके अलावा और कोई प्रोविजन था क्या, और प्रोविजन ये था कि पहली बार क्या किया जा रहा है, फुली डायरेक्ट वोटिंग सिस्टम आ गया। अब ये बेस्ड अभी भी कम्युनल पे है, बेस्ड किस पर है, अभी भी कम्युनल पर। स्टेट के अंदर मैंने आपको बताया था, इस समय स्टेट के अंदर क्या सब जगह मान लो 2.8% बस लोगों को वोटिंग मिला हुआ था। अब इसको किया गया, इसको इंक्रीज किया गया और 14% लोगों को क्या कर दिया गया, वोटिंग राइट। इसमें मेल और फीमेल, तो यानी वोटिंग परसेंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और डायरेक्ट वोटिंग के थ्रू मेंबर चुन के आ रहे हैं, चाहे वो सेंट्रल लेवल पे हो चाहे वो स्टेट, दोनों में डिस्कस किया ना हमने भाई। सीएलए में कैसे आ रहे हैं, डायरेक्ट ही तो आ रहे हैं, और आपके जो स्टेट में तो प्रोविंस में तो आ ही रहे हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, डायरेक्ट वोटिंग के सिस्टम भी शुरू किया जा रहा है पूरी तरीके से। कब, 1935। स्टार्टिंग तो वैसे 1919 में भी हुआ था, लेकिन पूरी बढ़ाया जा रहा है ना रेशियो।
पहली बार
कहाँ पहली बार पूर्णतः
तो औरतों को भी मिलती थी वो थर्टी फाइव में मिली थी।
दोनों जगह, दोनों जगह, स्टेट में पहले नहीं था। हाँ हाँ मिला ना,
तो औरतों को भी मिलती ना थर्टी फाइव में थी या नाइनटीन
किसमें मिल पहले ही गया है, यहाँ तो इक्वली मिल रहा है। पहले क्या था, लिमिटेड वोटिंग राइट था, अब थोड़ा सा उसको बढ़ा दिया जा रहा है। तो पूर्णतः प्रत्यक्ष निर्वाचन यानी पूरी तरीके से। अब इनडायरेक्ट वाला काम कहाँ रह गया, अब यहाँ से डायरेक्टली क्या हो रहा है, जो भी जो हाउसेस हैं आपके, उनको डायरेक्ट वोटिंग से चुना जा रहा है। अरे बस पहले क्या किया गया था, मनोनीत मनोनीत वाली व्यवस्था की गई थी, अब वो व्यवस्था आपको कहीं दिखाई दे रही है? हमने पूरा एक्ट पढ़ा, कहीं भी मिला आपको ऐसा? नहीं मिला। तो क्या हो रहा है, सीधा सीधा डायरेक्ट वोटिंग। तो पूर्णतः प्रत्यक्ष क्या निर्वाचन, यानी डायरेक्ट वोटिंग के थ्रू क्या किया जाएगा, जो आपके पास मिनिस्टर्स हैं उनको इलेक्ट किया जाएगा। चलो और देखें, अच्छा इंपॉर्टेंट है, इसी से क्या आया आपके पास, कुछ वर्ड्स आए, जैसे प्रधानमंत्री, ये वाला वर्ड किससे आ रहा है, 1935 एक्ट से। प्रीमियर, प्रीमियर इंग्लैंड में जब आपके पास मिनिस्टर होते हैं उनको बोलते हैं, अपने यहाँ मिनिस्टर बोलते हैं, वहां पर क्या बोलते हैं, प्रीमियर, ये वर्ड कुछ होता है, ठीक है। और मंत्री, मिनिस्टर, ये सारे वर्ड भी जो इंट्रोड्यूस हो रहे हैं वो किससे हो रहे हैं, 1935 के एक्ट। इसके पहले हमारे पास ये वर्ड्स नहीं हो रही थी। ठीक है, तो ये वर्ड्स भी इंट्रोड्यूस हो रहे हैं किससे? 1935 के एक्ट से। अच्छा, मंत्रियों से मिलकर जो बनता है उसको क्या बोलते हैं हम? मंत्रिपरिषद। मंत्रिमंडल क्या होता है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्रिमंडल। अच्छा, दो वर्ड हैं, सुनना, अभी अभी बात कर रहा हूं, है ना। एक आप, चलो ये तो अभी अब फैक्ट आ जाएंगे कुछ, है ना, फैक्ट को भी डिस्कस कर लेंगे। आप मुझे बताओ, मंत्री परिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, है ना, और मंत्रिमंडल कैबिनेट, यही बोलते हैं ना, क्या डिफरेंस है दोनों में?
कैबिनेट छोटा सा होता है।
अब इतने लोगों बोलोगे तो मुझे समझ ही नहीं आएगा।
Some minimum numbers of ministers are present in the cabinet and council of ministers are having all the ministers for different different departments.
Not more than fifty.
हाँ ठीक है, ये भी ठीक है। अच्छा, जो 15% का रेशियो है, है ना, वो किसके लिए? इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए। अच्छा, तो फिर इसमें कौन आ जाएंगे? मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनिस्टर, बहुत बढ़िया। तो फिर ये क्या है?
सर ये तो बहुत लोग
सही सही जा रहे हैं। अच्छा, अभी मैंने करंट में एक चीज और पढ़ाई थी, अगर आपको याद हो, मैंने एक चीज बताई थी जी ट्वेंटी थ्री, याद है कुछ? अगर पढ़ा हो। ये कहां काम कर रहा है? कांग्रेस के अंदर, समझ लो। अपने कॉन्स्टिट्यूशन में सारी पावर है इनके पास, मंत्री परिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास, अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 74, 74 आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि सारी पावर किसके पास है? मंत्री परिषद। और इसका जो स्मॉल पार्ट है, यानी मंत्री परिषद में आपके सारे मिनिस्टर आ रहे हैं, कैबिनेट मिनिस्टर, स्टेट मिनिस्टर, आपके कौन से होते हैं, डेप्यूटी मिनिस्टर, ठीक है। इसके पहले आपके पास संसदीय सचिव टाइप का भी होता था, वो सब किसमें आएंगे? इसमें। इसको थोड़ा छोटा करो, केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट के कैबिनेट मिनिस्टर उठा लो, क्या बनेगा? मंत्रिमंडल। यानी 20 25 जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो सब क्या कहलाते हैं? मंत्रिमंडल, ठीक है। कैबिनेट मिनिस्टर ही बोलते हैं और कैबिनेट बोलते हैं। और इनमें से केवल केवल वो जो चला रहे हैं, जो आपको दिखाई देते हैं, 8 टू 10 मिनिस्टर। भाई हम कितने को जानते हैं? आपके railway minister, finance minister, defence minister, prime minister, home minister, थोड़ा बहुत दो चार और मान लो, तो ये क्या कहलाते हैं? और ये हमारे पास कहीं भी ये दोनों तो थे ही नहीं संविधान में, ये तो अभी भी नहीं है। और इसका फर्स्टली यूज हुआ था कब? जब, जब हमने अमेंडमेंट किया था इमरजेंसी के अंदर, तब यूज। क्लियर हो गया? तो ये वाली चीज। और जी ट्वेंटी थ्री क्या है, मैंने बताया आपको, एट प्रेजेंट कांग्रेस के वो लीडर जो कांग्रेस के अंदर चेंज चाहते हैं, जो चाहते हैं कि कांग्रेस की जो पूरा सिस्टम चल रहा है उसको थोड़ा बदला जाए, बड़े बड़े जो लीडर्स हैं वो चाहते हैं कांग्रेस बदली जाए, जिससे कि भैया हमको क्या मिले, कुछ विक्ट्री विक्ट्री मिले यार स्टेट स्टेट में, क्योंकि इतना ज्यादा हार चुकी है कांग्रेस के अब आत्ममंथन की जरूरत है।
नहीं नहीं, वो अलग चीज है, हम आज की बात कर रहे हैं। कामराज ने 1969 में क्या किया था? कांग्रेस के दो डिवीजन हुए, आप मैंने बताया था आपको, अगर आपने उसको देख लिया होगा कल वाला परसों वाला, निर्वाचन आयोग वाला, इलेक्शन कमीशन वाला, 69 में हुआ था पहला डिवीजन और दूसरा 78 में हुआ था, है ना। हाँ, एक कामराज थे, दूसरे रेड्डी थे उस टाइम पीरियड। चलो, तो ये बात समझ में आ गया। आगे और देख लेते हैं, थोड़ा सा और बढ़ते हैं आगे। ये कुछ कोटेशन मिले हैं, कुछ फैक्ट है सीधे सीधे जिनको आप देख लो, आपके एग्जाम में आ जाते हैं। नेहरू साहब ने क्या बोला था इसके बारे में कि ये अनेक बैंकों ब्रेकों वाली, यार ये ब्रेक होंगे, ब्रेक है ना, अनेक ब्रेक्स वाली यानी अनेक ब्रेकों वाली इंजन रहित, यानी कि ऐसी गाड़ी है, ऐसी व्हीकल है जिसमें इंजन तो है ही नहीं और बहुत सारी ब्रेक लगा दी गई। तो ये सीधा सीधा कोटेशन आ जाएगा भैया। किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल,
वो भी बोला ना उन्होंने चार्टर ऑफ स्लेवरी, चार्टर ऑफ स्लेवरी।
क्या सी दास्ता, हाँ, चार्टर ऑफ स्लेवरी भी बोला, एक एक करके उठा रहे। दास्ता का पत्र भी किसने बोला है? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और ये किसने कहा? मोहम्मद अली जिन्ना ने। क्या कहा है भैया? पूर्णतः सड़ा और मूल रूप से बुरा। ये याद रखना, ये पूछ लेगा कोई भी कोटेशन, पूर्णतः सड़ा है और मूल रूप से बुरा है, कोई मतलब का नहीं है। तो तीन हो गए, दास्ता का चार्टर, ये भी किसने बोला? नेहरू जी ने, ठीक है। अनेक ब्रेकों वाली इंजन रहित गाड़ी है ना, बहुत सारे ब्रेक्स हैं बट इंजन नहीं है, ये भी किसने बोला? नेहरू जी ने। सड़ा और बुरा कौन कह रहा है? जिन्ना साहब कह रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा और बात करें, और कौन क्या कह रहा है भैया? चलो, अरे अगला कौन? बी आर देशमुख। ये क्या करें, ये कोटेशन है सीधे सीधे, इनको रटना है भैया, इसमें कुछ नहीं हो सकता। इन्होंने क्या कहा कि भारतीय संविधान विशेष रूप से जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या है? अरे तेरी क्या हो रहा है, कहां जा रहा है? भारतीय संविधान क्या है? विशेष रूप से भारत शासन अधिनियम 1935 ही है, बस उसमें क्या जोड़ दिया है? वयस्क मताधिकार जोड़ दिया। ये कौन कह रहे हैं आपके? देशमुख साहब, कि भाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कुछ अलग नहीं है, वही है जो 1935 का एक्ट था, बस अडल्ट फ्रेंचाइजी हमने इंक्लूड कर दी। ये किसका कोटेशन है? देशमुख साहब। तो अच्छे से याद रखना भाई साहब, इन पे क्वेश्चन कहीं भी आ सकता है, ठीक है। अगला और क्या कोटेशन मिल रहा है हमें इसके अंदर, और देखें थोड़ा सा। अगला है क्या? अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें और समझो कि सबसे बड़ा सोर्स क्या है? 1935 बात कर चुके हैं हम, किसको क्या बोलते हैं हम? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। और बात कर लेते हैं, और अब इंपॉर्टेंट बात समझना, इस समय वायसराय कौन था भैया? ये सीधे सीधे फैक्ट हैं, इसमें समझाने का मेरे पास कुछ भी नहीं है, सीधा सीधा फैक्ट है। कौन था? लिनलिथगो। पीएम कौन है? बात की ना हमने, कौन? मैकडोनल्ड। अब यहां इंपॉर्टेंट समझना इस बात को, गवर्नर जनरल को, ये कुछ आपके पास सेक्शंस आ रहे हैं इसके, ठीक है। प्रांतों में आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार इस अधिनियम की धारा कौन सी, सेक्शन कौन सा है, 102 के तहत दिया गया था, जिसमें यह बताया गया कि गंभीर आंतरिक गड़बड़ी, युद्ध अथवा संभावित खतरे के कारण गवर्नर जनरल आपातकाल की घोषणा।
यानी नेशनल इमरजेंसी जो आज है ना आपके पास, थ्री बेस है ना नेशनल इमरजेंसी के, कौन कौन से आज?
Financial, external,
अरे नेशनल, नेशनल के बेस है ना थ्री, अकॉर्डिंग टू, एक मिनट रुक जाओ,
Arm rebellion, internal disturbance and war.
Internal disturbance.
आर्टिकल 352 क्या कहता है? नेशनल इमरजेंसी की बात करता है आज, और उसमें बताया गया पहला है वॉर, अगर युद्ध हो जाता है तो फिर राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा। दूसरा बाहरी आक्रमण, अगर कोई एक्सटर्नल अटैक हो रहा है, जैसे पाकिस्तान अटैक कर दे, तब भी क्या लग जाएगा आपके पास, नेशनल इमरजेंसी। और तीसरा कौन सा है? आंतरिक सशस्त्र विद्रोह, रिबेलियन विथ आर्म्स। पहले नहीं था, पहले गड़बड़ी थी, वो हमने यहीं से लिया था, देखो ये लिखा है, ये जो लिया गया था ना, ये यहीं से लिया गया था। तो हमारे संविधान में ये सीधे डायरेक्ट, तो ये इसके किस सेक्शन में था? 102। तो याद रखना, बिल्कुल आपसे पूछ रहे हैं क्योंकि आपको 352 तो मालूम है, मुझे अच्छे से मालूम है, सबको पता है, लेकिन वो आपसे अगर ये पूछेगा कि इमरजेंसी वाली व्यवस्था जो है अकॉर्डिंग टू एक्ट 1935 किस सेक्शन में थी? 102। बेस वही है सेम, क्या है? गंभीर आंतरिक गड़बड़ी, जो भी इंटरनल डिस्टर्बेंस हो रहा है, फिर युद्ध और संभावित खतरा। संभावित खतरे के लिए हमने क्या कर दिया है? बाहरी आक्रमण, बस इतने सा डिफरेंस हुआ है इसमें, तो ये याद रखना। अगला उल्लेखनीय है कि साइमन कमीशन ने, साइमन कमीशन ने रिपोर्ट दी थी, पढ़ा हमने रिपोर्ट को, जिस डोमिनियन की बात की थी कि इंडिया को क्या बनाया जाए, डोमिनियन दिया जाए, वो इस अधिनियम ने नहीं दी, इसलिए ये भी क्या है, फेल है, ध्यान रखना। 37 में इसके अकॉर्डिंग आपके इलेक्शन होंगे, इलेक्शन में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर निकलेगी और 8 प्रोविंस में अपनी क्या बनाएगी, गवर्नमेंट बनाएगी। 5 में मेजोरिटी में आएगी, 3 में क्या आएगी, सबसे बड़ा जो पार्टी बन के निकलेगी। और 39 में आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होते ही वो क्या कर देगी, रिजाइन करे। और जिस दिन रिजाइन करती है उस दिन मुस्लिम लीग ने क्या मनाया था, मुक्ति दिवस मनाया था, है ना। तो याद रखना इसमें कोई भी डोमिनियन की बात नहीं की, जो किसने कही थी, साइमन कमीशन। अब आ जाते हैं हम इलेक्शन पे और इसके बाद आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। तो याद रखना 1937 से बेसिकली इसके सारे प्रोविजंस क्या हुए, अप्लाई हुए, और 37 में हुआ इलेक्शन, ठीक है। 37 का इलेक्शन हो रहा है, 45 का नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा 45 का? क्योंकि जो ऑल इंडिया फेडरेशन है वो कभी भी एग्जिस्ट, कभी भी आपके किसमें, अरे किसमें नहीं आ पाया, हाँ हिंदी में क्या बोलते हैं उसको, अस्तित्व में नहीं आ पाया।
अखिल भारतीय
बायलिंगुअल में यही प्रॉब्लम होता है, हिंदी आ गया पकड़ में तो अंग्रेजी नहीं आता, अंग्रेजी आ जाए तो हिंदी उड़ जाता। तो 1937 का जो इलेक्शन हो रहा है उसमें याद रखना किस पार्टी को क्या मिल रहा है, बेसिकली कांग्रेस से संबंध है, बाकी कुछ भी नहीं। कांग्रेस की हम बात करें तो कांग्रेस को कितना, पहले तो समझो 11 प्रांतों में विधानमंडल, कितने प्रांत थे, 11, अच्छा दो नए बन गए हैं लेकिन उनका भी कुछ ज्यादा व्यवस्था नहीं। जो इलेक्शन हो रहा है बेसिकली 11 पे ही हो रहा है, ठीक है। अब 11 में से कितने में बना रहे हैं वो तो देखो कितने, 5, फुल मेजोरिटी कितने प्रोविंस में? पांच। नाम याद रखना कौन कौन से हैं? मद्रास, बिहार, उड़ीसा, सेंट्रल प्रोविंस और यूनाइटेड प्रोविंस। इस समय एमपी नाम का तो कुछ है ही नहीं, थोड़े हम सेंट्रल प्रोविंस में और थोड़े सॉरी बेसिकली, अ, किसमें, सेंट्रल प्रोविंस में, यूनाइटेड में नहीं। तो टोटल कितने हो गए? पांच। याद रखना, वो आपसे पूछेगा 1937 के इलेक्शन में कांग्रेस ने जो बनाई थी सरकार पूर्ण बहुमत वाली, वो कितने में थी? पूर्ण बहुमत, फुल मेजोरिटी पांच। नाम याद रखना कौन कौन से? मद्रास, बिहार, उड़ीसा, यूनाइटेड प्रोविंस और अब बाकी तीन, टोटल ग्यारह है, याद रखना, टोटल ग्यारह में नहीं आ रही, पांच में हो गई फुल, तीन में बनाएगी वो कोलिशन गवर्नमेंट यानी गठबंधन सरकार। क्यों? सबसे बड़ी पार्टी के रूप में आएगी, लेकिन उतनी मेजोरिटी नहीं मिलेगी जितनी मिलनी चाहिए। तो वो तीन कौन कौन से थे? ठीक है, वो तीन है आपके पास, ये बॉम्बे, असम और नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, तो कौन कौन से आपके पास? बॉम्बे है, असम है और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, जहां पर कौन थे? खान अब्दुल गफ्फार। अभी नहीं है, बाद में, ठीक है, अभी तो अलग से प्रोविंस चल रहा है, तो तीन ही हो गए। तो टोटल कितने हो गए? फाइव प्लस थ्री। कितने स्टेट में, प्रोविंस में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी? आठ। याद है ना, सीधा क्वेश्चन पूछा गया है कि उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों में, है ना, इन 1937 इलेक्शन में कांग्रेस पार्टी के गवर्नमेंट कितने प्रोविंस में था? एट में था। बाकी बचे तीन, तो वहां पर अलग अलग व्यवस्था थी, अलग अलग पार्टी आई, उन्होंने कोलिशन किया और गवर्नमेंट बनाई। फुली मेजोरिटी की गवर्नमेंट किसी की नहीं थी। मुस्लिम लीग का कोई कॉलम नहीं था भाई, मुस्लिम लीग सफाई हो गई इसमें, इसलिए तो वो क्या गई, इसके अगेंस्ट में चली गई। मुस्लिम लीग का यही था, मुस्लिम लीग सोचा हमें बहुत ज्यादा मेजोरिटी मिलेगी क्योंकि हम लोग थोड़ा सा अलग चल रहे हैं, लेकिन उनको कुछ मिला नहीं। इसलिए वो ध्यान रखना 1940 में किस में आ जाएंगे? सेपरेट नेशन, पाकिस्तान डिमांड शुरू हो जाएगी, 1940 से शुरू हो जाती है इसी के बाद, क्योंकि इलेक्शन में उनको कुछ मिला और कांग्रेस ने इस्तीफा भी दे दिया था, रिजाइन कर दिया था 39 में, तो वो फिर पाकिस्तान पे आ जाएंगे। पाकिस्तान वर्ड किसने दिया? लियाकत अली, चौधरी रहमत अली, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था। टू नेशन थ्योरी, द्वि राष्ट्र सिद्धांत दिया था किसने? चौधरी रहमत अली ने। याद रखना, चौधरी रहमत अली, ठीक है, यह कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था और इसी की थ्योरी को बेस बनाया था किसने? मुस्लिम लीग ने। और फिर जो 1940 का लाहौर सेशन था मुस्लिम लीग का, उसमें उन्होंने क्या किया था? पाकिस्तान के लिए अपना डिमांड रखा था ऑफिशियली, और उसके बाद फिर कंटिन्यूशन वो उसी पर लगे। तो टोटल कितने हो गए? आठ हो गए प्रोविंस, याद रखना। तो आठ प्रांतों में किसकी सरकार बन गई? कांग्रेस। बस, तो ये 1935 एक्ट के सारे प्रोविजन, सारी चीजें आपके पास मिल गई, ठीक है ना। और इसके बाद फिर आपका कहानी शुरू चलती जाएगी। अब अगला हमारे पास जो है क्या टॉपिक, उसका नाम है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो उसको जब पढ़ेंगे उसके पहले हम देखेंगे कि बीच में क्या चल रहा है। पहले सेकंड वर्ल्ड वॉर देखेंगे थोड़ा सा, फिर अगस्त जो प्रपोजल है वो देखेंगे, क्रिप्स मिशन देखेंगे, फिर क्वाइट इंडिया मूवमेंट देखेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन, फिर बेबेल, शिमला, है ना, फिर कैबिनेट मिशन, और आफ्टर that आपके पास कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। वो जनरली देख लेंगे, उसमें ज्यादा अंदर नहीं जाए। लेकिन उसके पहले कल आपके पास होगा प्रैक्टिस सेशन इन दोनों का, 1919 का और 1935। तो पढ़ के आना पूरे का पूरा, जितना पढ़ाया है मैंने, लगभग 100 के अप्रोक्सीमेट क्वेश्चन निकलेंगे, 80 टू 100 दोनों में से, उस पर हम करेंगे प्रैक्टिस। फिर देखते हैं किसको कितना। तो 1919 का पूरा, 1935 का पूरा, जिससे सारा निचोड़ आपके पास याद भी हो जाएगा। कल याद करके आओगे नहीं तो बेइज्जती बेइज्जती घनघोर होगी। तो एक एक करके पूछूंगा बेटा, है ना, ध्यान रखना, पूछूंगा बाकायदा पॉइंटेड करके, बताओ क्या है इसमें, बीच में कोई नहीं बोलेगा, नहीं तो फाइन लगेगा 50 रुपए बीच में बोला जो तो।
ये सेपरेट इलेक्टोरेट जो आया था इस वाले में, ये वुमेन के लिए भी है ना, डिप्रेस्ड क्लासेस के साथ साथ।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन वो कभी अप्लाई हो नहीं पाया क्योंकि सीट्स बढ़ा दी ना, पूना पैक्ट हो गया। अब पूना पैक्ट हो गया तो ना तो मुस्लिम ली-, मतलब, आ, क्या कहते हैं, जो डिप्रेस क्लास के लीडर थे अंबेडकर साहब, उन्होंने भी डिनाई कर दिया। पहले तो वो एक्सेप्ट कर रहे थे, बट पूना पैक्ट होते ही खत्म हो गया। अरे बस समझ, तो कभी भी एग्जिस्टेंस में टोटली नहीं आ पाया, लेकिन बेस उन्होंने वही रखा थोड़ा सा, तो सेपरेट इलेक्टोरेट कभी भी नहीं आ पाया क्योंकि पूना पैक्ट हो गया ना। अब पूना पैक्ट होने के बाद फिर कुछ बचे ही नहीं, मैकडोनल्ड अवार्ड का क्या रहेगा, कुछ नहीं रहेगा। तो ये वाली चीज़ थी, तो वो सबके लिए था, वो केवल बेस था कास्टिज्म पे कि भाई जो आपके पास डिप्रेस्ड क्लास है उसमें चाहे मेल हो चाहे फीमेल, दोनों को दे देंगे। क्लियर हो गया? तो ये था 1935 एक्ट पूरा। अब हम पढ़ेंगे कब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, वो पढ़ेंगे परसों। कल डिस्कस करेंगे पूरे इसके ऑब्जेक्टिव, सारी चीजें, कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन कौन से बने हैं, कहाँ कहाँ बने हैं, चाहे वो पीसीएस में हो चाहे वो यूपीएससी पे ज्यादा नहीं जाएंगे, थोड़ा सा लफड़ा कर देता है, ठीक है। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो होंगे इजीली जो लगता है कि आ सकते हैं वो उठा लेंगे। इसके अलावा आपके पास जो C D S B D S exam है, आपके पास N D A B N D है, क्योंकि क्वेश्चन चोरी करता है। एमपी क्या करता है, क्वेश्चन चोरी करता है। जो आपके पास आया था ना चुनाव वाला, जो लास्ट इलेक्शन था, वो राजस्थान पीएससी से चोरी किया था। आप देखो 2018 का राजस्थान पीएससी का पेपर था, उसमें से क्वेश्चन था ये, जो 19 में आपके पास चिपका दिया गया था। तो वो सारे क्वेश्चंस भी कवर अप कर लेंगे स्टेट पीसीएस के, अदर एग्जाम्स के। तो आई थिंक फिर तो बन जाना चाहिए। अभी बचेगा नहीं तो फिर क्या कर सकते, फिर अपनी किस्मत खराब है। वैसे किस्मत खराब है नहीं, आप ही कुछ पढ़ लिया। चलो क्लियर हो गया, नोट्स मिल गए, चलो धन्यवाद।